तो Amit Shah जी क्या नंगे होकर के चुनाव लड़ेंगे बगैर कपड़ों के? क्या Amit Shah जी नंगे होकर के चुनाव लड़ेंगे भाई? कपड़ा नहीं सिलाएंगे क्या?
ये आप
लेकिन जिस तरह से राजनीतिक दलों को अयोध्या की याद आ रही है, देखिए महंगाई, पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ रहे हैं, ये बात बिल्कुल सच है, लेकिन मेरा आपसे सीधा सवाल है कि इलेक्शन के दौरान क्या महंगाई बड़ा मुद्दा बनेगा आपको लग रहा है, या फिर एक बार फिर से जिस तरह से Ram Mandir को लेकर BJP आगे बढ़ी है, तमाम कार्यक्रम का भी आयोजन किया जा रहा है, आपको लग रहा है कि इसका फायदा एक बार फिर से BJP को मिलेगा? क्योंकि जब जब राम की बात आती है तब तब इसका फायदा BJP ले जाती है।
देखिए चित्रा जी, बहुत साफ बताता हूं, आज तक के चैनल पर बैठा हूं और भगवान राम की नगरी में बैठा हूं।
जी।
सच बात यह है कि महंगाई बड़ा मुद्दा है, बेरोजगारी बड़ा मुद्दा है, कानून व्यवस्था बड़ा मुद्दा है। ये तीनों मुद्दे आज जब आप गांव जाएंगे, घर जाएंगे, यहाँ के बच्चे और हम सब लोग भगवान श्री राम का मंदिर चाहते हैं, सुप्रीम कोर्ट के आदेश से बन रहा है और हम सब लोग जय श्री राम का नारा लगाते हैं। हम भी जय श्री राम का नारा लगाते हैं, ये भी जय श्री राम का नारा लगाते हैं, लेकिन इसके साथ साथ इन बच्चों को क्या नौकरी पाने का हक नहीं है?
मैं नारा दूसरा लगाता हूं, मैं नारा दूसरा
क्या इन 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 बच्चों को ए, इन इन
वो कोई और नारा लगाते
लगाता हूं,
इन, इन एक मिनट, एक
हैं।
मैं नारा दूसरा लगाता हूं।
मिनट, एम एच भाई,
हाँ,
एक, एक मिनट, मैं जय सिया राम का नारा लगाता हूं, सीता जी के साथ नारा लगाता हूं,
ठीक, एक मिनट।
हम्म,
जय सिया राम, जय श्री राम।
जय श्री राम में क्या दिक्कत है?
नहीं, सीता जी को हमेशा आगे करके रखा गया है,
चित्रा,
सीता भगवान, भगवान श्री राम सीता अलग तो है नहीं, जय श्री राम में क्या दिक्कत है?
अलग नहीं है, इसलिए दोनों को एक साथ रखना चाहिए, हमेशा जोड़ी बनी रहती है।
हाँ,
चित्रा,
सीता जी के बिना कुछ होने ही वाला नहीं है।
जय श्री राम में क्या दिक्कत है, मैं बस ये पूछना चाह रही हूँ।
जय श्री राम में दिक्कत यह कि सीता जी को सी, जी, सीता नहीं, सीता जी को छोड़ा जा रहा है, सीता जी को छोड़ा जा रहा है, सीता जी को हम नहीं छोड़ेंगे, ना राम को छोड़ेंगे,
इनका नारा है, हाँ, छोड़ा जा रहा है सीता जी को, हाँ,
अरे कौन आप आप थोड़ी तय करेंगे और किसने छोड़ा है।
ना सीता जी को छोड़ेंगे, ना राम को छोड़ेंगे। जय सिया राम, जय सिया
वो कह रहे हैं जय
ये
राम,
सिया राम का नारा हम लोग
हमको
जय सिया राम,
लगा रहे हैं।
अभी सामने पब्लिक बैठी है, आप जवाब सुन लीजिए।
जय सिया राम,
बोलो भैया जय श्री राम, जय श्री राम।
जय सिया राम, जय सिया राम, जय सिया राम, जय सिया राम।
आप बताइए, आप बताइए। अच्छी बात है, कम से कम आपको आज सद्बुद्धि आई कि
अच्छी बात क्या है, आप, आप दूसरे का रास्ता को बताते हैं।
आप दोनों लोग मिलके सुरेंद्र राजपूत की आवाज को दबा रहे हैं, एक बार उनकी आवाज भी तो हो जाए।
जय श्री राम के साथ साथ जय सिया राम भी लगा लिया आपने।
सुरेंद्र राजपूत जी, लेकिन दो लोग आपकी आवाज क्या दबाएंगे? आप बीते तीस साल से, तीन दशक से देखिए, उत्तर प्रदेश में इतना ज्यादा, इतना बड़ा सूखा कांग्रेस पार्टी के लिए क्यों हो गया? अगर आप इस नाव की सवारी नहीं करें, साइकिल की सवारी नहीं करें, तो क्या आपको लग रहा है कि BJP का विकल्प कांग्रेस पार्टी उत्तर प्रदेश में बन पाएगी?
देखिए, हम लोग श्रीमती प्रियंका गांधी जी के नेतृत्व में नगर नगर जा रहे हैं, डगर डगर जा रहे हैं, गांव गांव जा रहे हैं, पांव पांव जा रहे हैं, अपना प्रतिज्ञा पत्र लेकर के जा रहे हैं। हम इन्हीं अयोध्या के वासियों को और हर जिले वालों को अगर गेहूं का दाम ढाई हजार रुपए क्विंटल दिलाने की बात कर रहे हैं, प्रतिज्ञा कर रहे हैं, तो क्या गलत कर रहे हैं? हम पहले दिन अगर बीस लाख सरकारी नौकरियों की बात कर रहे हैं तो क्या गलत कर रहे हैं? अगर हम, अगर हम महिला,
Amit Shah जी कह रहे हैं कि नए नए कपड़े अभी सिलवाए हैं और पहन के चक्कर लगाया जा रहा है नेताओं की ओर से।
हाँ, तो Amit Shah जी क्या नंगे होकर के चुनाव लड़ेंगे बगैर कपड़ों के?
क्या Amit Shah जी नंगे होकर के चुनाव लड़ेंगे भाई? कपड़ा नहीं सिलाएंगे क्या?
ये आप इस तरह की भाषा का इस्तेमाल आप बैठकर एक राष्ट्रीय चैनल पर कर रहे हैं।
तो अगर Amit Shah जी हमसे पूछते हैं, अगर Amit Shah जी हमसे
आज उत्तर
उनके
पूछते हैं,
प्रदेश में
कहने का मतलब यह है कि चुनाव के ठीक पहले ही आप लोगों को याद आती है लोगों की।
हमें हमारा भी कह, जी
पूरे साढ़े चार सालों तक चाहे कांग्रेस पार्टी हो या फिर समाजवादी पार्टी या फिर
जी जी
ये
बीएसपी हो,
जी जी जी
पॉलिटिकल टूरिज्म पर आए
वो गायब थी।
जी, हमारा
हाँ,
हुए हैं, ये पॉलिटिकल टूरिज्म पर आए हुए हैं।
हमारा भी कहने का मतलब यह है कि जब Amit Shah जी इस तरीके की भाषा का प्रयोग करते हैं तो हम भी उनको कहते हैं नंगे का मतलब बेशर्म होकर चुनाव लड़ेंगे क्या? आप अपने पांच साल के मुद्दे नहीं बताएंगे, आप अपनी सात साल की महंगाई नहीं बताएंगे, आप नोटबंदी नहीं बताएंगे, आप बेरोजगारी नहीं बताएंगे, आप आप इस तरीके की बात करेंगे हमेशा से कि कांग्रेस बगैर
आज कांग्रेस इसीलिए लुप्त हो गई है, कांग्रेस इसीलिए लुप्त हो गई है कि आप लोग अपनी भाषा पर भी अंकुश नहीं लगा पाए। आपको देश की जनता ने बताया आपका
ये
कपड़ों के।
स्थान कहां होना चाहिए।
कह रहे हैं आपकी भाषा ही खराब है,
हमारी ठीक है, हमारी भाषा और हमारे संस्कार, कोई कहे बावन करोड़ की गर्लफ्रेंड, कोई कहे जर्सी गाय, कोई कहे कांग्रेस की विधवा, और कोई संसद के अंदर कहे सुपर्णखा, कोई कहे संसद के अंदर बीके हरिप्रसाद।
आपको आज आपकी भाषा का जवाब देश और प्रदेश की जनता ने दे दिया और 2022 में आप शून्य पर जाने वाले हैं। 2022 में कांग्रेस शून्य पर जाएगी, मैं बता रहा हूं।
आज तक ऐसा प्रधानमंत्री देखा है किसी ने जिसके संसद में वाक्य को एक्सपंज किया गया हो?
और भारतीय जनता पार्टी प्रचंड बहुमत की सरकार बनाएगी। ये परेशान फ्रस्ट्रेशन में घूम रहे लोग हैं, ये फ्रस्ट्रेशन में घूम रहे हैं।
आप भाषा हमें बताएंगे? संसार में नरेंद्र मोदी जी की भाषा के ऊपर पूरा ग्रंथ लिखा जा सकता है।
आप लोगों ने किया क्या देश में? 60 वर्षों तक आपने देश को विदेशों के हाथों से संचालित कराया है।
और जब जब फंसने लगते हैं तो मोहसिन साहब जैसे लोगों को आगे करने के लिए जैसे क्रिकेट खेलते रहते थे,
आज देश में हिंदुस्तान की सरकार है।
लेकिन प्रधानमंत्री भी कह के गए।
ऐसे बकबक करते रहते।